नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four zero five zero nine six nine zero six zero eight nine seven five two three eight four four five five यही नंबर है हमारे, सिर्फ जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर एग्जाम्स में। दोस्तों, यूपी स्पेशल करंट अफेयर का यह तीसरा वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, UP PCS pre, BPSC, Uttarakhand PCS सहित कई पेड कोर्स चले हमारे। अगर आप हमारा कोई पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये दो नंबर दिए गए हैं, यहाँ पे आप कॉल या व्हाट्सअप करके पेड ग्रुप की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, इसमें तीन स्टेटमेंट दिया गया है, कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको ये बताना है। उत्तर प्रदेश सरकार ने गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया है। दूसरा स्टेटमेंट है, गंगा डॉल्फिन को 2009 में 2009 में भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया था। तीसरा स्टेटमेंट है, राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस 5 अक्टूबर को माना जाता है। तो इसमें जो है वह तीनों स्टेटमेंट सही है, यानी इसका ऑप्शन डी उपरोक्त सही, सही है। उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में जो है गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया है और भारत सरकार ने 2009 में गंगा डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया था और राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस जो है वह 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश में लगभग लगभग यह लगभग 2000 के आसपास में गंगा डॉल्फिन पाई जाती हैं और यह अक्सर नदियों में पाई जाती हैं। गंगा डॉल्फिन जो है वह नदियों में, गंगा नदी हो गया, राप्ती नदी हो गया, घाघरा है, इन नदियों में जो है गंगा डॉल्फिन पाई जाती है। इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। हाल ही में उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? माता सीता धाम, माँ बेल्हा देवी धाम, लक्ष्मण धाम या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, माँ बेल्हा धाम देवी धाम के नाम से जाना जाएगा अब प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन। हाल ही में जो है उत्तर प्रदेश सरकार ने कुल तीन रेलवे स्टेशन के नाम बदले हैं। एक आपका प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदला है, जो जिसका नाम जो है वह माँ बेल्हा देवी धाम जंक्शन कर दिया गया है, और दूसरा जो है वह अंतु, अंतु जंक्शन है, इसका नाम जो बदलकर माँ चंद्रिका देवी, माँ चंद्रिका देवी, चंद्रिका देवी जंक्शन के नाम से कर दिया गया है। और ती, तीसरा जो है वह आपका विश्वनाथ, विश्वनाथ जंक्शन है, इसका नाम बदलकर जो है वह शनिदेव, शनिदेव धाम जंक्शन कर दिया गया है। तो इसका ऑप्शन बी है वह सही है, माँ बेला देवी धाम। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। जयपुर में आयोजित सीनियर नेशनल जूडो चैंपियनशिप 2023-24 में उत्तर प्रदेश के रोहन बिश्नोई ने कौन सा पदक जीता? गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, सिल्वर पदक जीता था रोहन बिश्नोई ने सीनियर नेशनल जूडो चैंपियनशिप 2023-24 में, जो आयोजित किया गया, कहाँ किया गया था? वह जयपुर में। और बात करते हैं रोहन बिश्नोई की, तो ये जो है मुरादाबाद के, उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद के रहने वाले हैं। मुरादाबाद के रहने वाले हैं रोहन बिश्नोई। तो इसका ऑप्शन बी जो हो जाएगा वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अक्टूबर 2023 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस शहर से संच, विशेष संचारी रोग नियंत्रण अभियान का शुभारंभ किया? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, वाराणसी, गोरखपुर, लखनऊ, कानपुर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। योगी आदित्यनाथ जी ने विशेष संचारी रोग नियंत्रण अभियान जो है वह गोरखपुर के बीआरडी मेडिकल कॉलेज से शुरू किया। डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया, कालाजार के नियंत्रण के लिए जो है यह अभियान शुरू किया गया है। कब? अक्टूबर 2023 में। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित कथनों पर विचार किए। दो स्टेटमेंट दिया गया है आपको, इनमें से कौन सा कथन सही है आपको यह बताना है। उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने मुख्यमंत्री ग्रीन रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट शहरी सीएम ग्रिड योजना को मंजूरी दी है। दूसरा स्टेटमेंट है, सीएम ग्रिड योजना वित्तीय वर्ष 2023-24 में 500 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। तो इसका दोनों स्टेटमेंट जो है वह सही है। सीएम ग्रिड योजना जो है वह यूपी सरकार ने लॉन्च किया है और इस पर जो है वित्त वर्ष बाईस तेईस तेईस चौबीस में जो है कुल 500 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इसके पहले चरण में जो है वह सत्रह सत्रह नगर निगम निगम निगमों में यह योजना पर जो है पैसा खर्च किया जाएगा। सत्रह नगर निगमों के डेवलपमेंट पर यह पैसा खर्च किया जाएगा पहले चरण में। इसका ऑप्शन सी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश सरकार ने अक्टूबर से दिसंबर 2023 के बीच तीन माह में कितने लाख टन मोटे अनाज अन्न श्री अन्न की खरीद का लक्ष्य रखा है? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, पाँच दशमलव आठ दो लाख मीट्रिक टन का लक्ष्य रखा है उत्तर प्रदेश सरकार ने मोटे अनाज को खरीदने के लिए। और इसमें जो है वह पाँच लाख मीट्रिक टन जो है वह यूपी सरकार बाजरा खरीदेगी और इसमें जो है लगभग तीस हज़ार टन जो है वह ज्वार खरीदा जाएगा, पचास हज़ार टन मक्का और दो हज़ार टन जो है वह कोदो कोदो खरीदा जाएगा। यानी जो है उत्तर प्रदेश सरकार ने कुल तीन महीनों में पाँच दशमलव आठ दो मीट्रिक टन मोटे अनाज श्री अन्न को खरीदने का लक्ष्य रखा है, मोटे अनाज को। इसका ऑप्शन सी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। नवंबर 2023 में आयोजित होने वाले एनटीपीसी सीनियर नेशनल तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? अयोध्या, देहरादून, पुणे, हैदराबाद। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, अयोध्या इसकी मेजबानी करेगा। और इसका जो है यह तिरालीसवां, यह इसका तिरालीसवां संस्करण होगा एनटीपीसी सीनियर नेशनल तीरंदाजी चैंपियनशिप का। और इसका उद्घाटन हाल ही में जो है वह केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने इसका उद्घाटन किया है। और यह टूर्नामेंट जो है 25 से 29 नवंबर तक आयोजित किया जाएगा अयोध्या में। तो इसका ऑप्शन ए जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग।
सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास की सुविधा वाला उत्तर प्रदेश का पहला जिला कौन बना है? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, लखनऊ, वाराणसी, बरेली, प्रयागराज। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बरेली के, बरेली जिले के सभी स्कूलों में जो है वह स्मार्ट क्लासें की सुविधा उपलब्ध हो गई है। तो यह जो है उत्तर प्रदेश का पहला जिला बना है जिसके सभी सरकारी स्कूलों में जो है वह स्मार्ट क्लास की सुविधा उपलब्ध हो गई है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। एशियाई खेल 2023 में अन्नू रानी ने महिलाओं की भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है। अन्नू मलिक उत्तर प्रदेश की किस जिले की हैं? मेरठ की, लखनऊ की, वाराणसी की, प्रयागराज की। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, अन्नू मलिक जो है वह मेरठ की रहने वाली हैं और इन्होंने जो है एशियाई 2023 में जेवलिन थ्रो में गोल्ड पदक जीता है। इन्होंने उनहत्तर दशमलव नौ दो मीटर का थ्रो किया था, उनहत्तर दशमलव नौ दो का मीटर का थ्रो किया था और यह गोल्ड पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला हैं जिन्होंने एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीता है जेवलिन थ्रो में। बात करते हैं एशियाई खेल की, तो इसका उन्नीसवां संस्करण था जो चीन में आयोजित किया गया था। बीसवां संस्करण जो है वह जापान में आयोजित किया जाएगा 2027 में। भारत ने जो है उन्नीसवें संस्करण जो चीन में आयोजित किया गया एशियाई खेल 2023 में भारत ने कुल 107 पदक जीता था। कितना? 107 पदक। इसमें जो है भारत ने 28 गोल्ड और 38 रजत और 41 कांस्य पदक जीता था एशियाई खेल 2023 में। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। 8 अक्टूबर 2023 को वार्षिक वायुसेना दिवस परेड कहाँ आयोजित किया गया? देहरादून में, प्रयागराज में, पुणे में, हैदराबाद में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, प्रयागराज में आयोजित किया गया 8 अक्टूबर 2023 को वायुसेना परेड। वायुसेना दिवस जो मनाया जाता है वह 8 अक्टूबर को मनाया जाता है और इसी दिन जो है वह वायुसेना एक परेड की का आयोजन करती है और 2023 का जो परेड आयोजित किया गया वह प्रयागराज में। वायुसेना जो है वह 1932 में रॉयल इंडियन एयरफोर्स के रूप में जो है वह अस्तित्व में आई थी और इसका जो वायुसेना दिवस का जो संस्करण है वह इक्यानवेवां है। इक्यानवेवां वायुसेना दिवस मनाया गया 8 अक्टूबर 2023 को। इसका ऑप्शन बी जो है वह सही है। वायुसेना दिवस परेड जो है वह प्रयागराज में आयोजित किया गया। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। एक चीज़ और आप लोग याद कर लीजिएगा, इसकी जो थीम थी 2023 की वायुसेना दिवस परेड की, एयर पावर बियॉन्ड बाउंड्रीज, ये जो है इसकी थीम थी, एयर पावर बियॉन्ड बाउंड्रीज। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। कौन सा शहर उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर होगा? लखनऊ, वाराणसी, अयोध्या, प्रयागराज। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, अयोध्या जो है उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर होगा। और भारत का सौर शहर जो है वह भारत का पहला सौर शहर जो बना है वह सांची बना है, जो मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। प्रदेश सरकार 14 अक्टूबर 2023 से मिशन शक्ति के किस चरण की शुरुआत करेगी यानी किया है? दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, चौथे चरण की शुरुआत की है उत्तर प्रदेश सरकार ने मिशन शक्ति की। इसका जो पहला चरण आयोजित किया गया था, यह मिशन जो लॉन्च किया गया था वह 2020 में, 2020 में इस मिशन को लॉन्च किया गया था और यह दो, चौदह अक्टूबर 2023 से इसका चौथा चरण जो है वह लागू किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग।
अक्टूबर में छठा वार्षिक प्रौद्योगिकी सम्मेलन इन्फिनिटी 2023 कहाँ आयोजित किया गया? नोएडा में, नई दिल्ली में, मुंबई में या अहमदाबाद में? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, नोएडा में आयोजित किया गया छठा वार्षिक प्रौद्योगिकी सम्मेलन इन्फिनिटी 2023। ऑप्शन ए इसका सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ऐतिहासिक धार्मिक स्थलों के विकास के लिए वंदन योजना शुरू करने की घोषणा की है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, गुजरात। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश सरकार ने ऐतिहासिक धार्मिक स्थलों के विकास के लिए जो है वंदन योजना शुरू करने की घोषणा की है। इसका ऑप्शन ए जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश सरकार किस जिले में पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय स्थापित करेगी? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, वाराणसी, लखनऊ, आजमगढ़, गोरखपुर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, गोरखपुर में पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय स्थापित करेगी योगी सरकार। तो इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।